राजीव जी, आपका कहना है कि इस यात्रा से कांग्रेस का सत्ता में आने का योग बन रहा है, यानी इलेक्शन के 3-4 महीने बचे हैं और आपका संकेत है कि इस यात्रा की शुरुआत जिस ग्रह से हुई है उस ग्रह से यात्रा होगी, यात्रा बहुत सफल रहेगी और यात्रा के जो परिणाम होंगे वो कांग्रेस को सत्ता दिला सकते हैं 2024 में।
इस यात्रा में एक अच्छा रिजल्ट ये मिलेगा कि जनमानस के के जो परसेप्शन को इंडिया अलायंस के प्रति मोड़ने में, जोड़ने में और डाइवर्ट करने में बहुत हेल्पफुल होगा ये।
आप देखें, मैं लेदर की जैकेट पहने बैठा हूँ, आप भी एक बढ़िया तापमान में जैकेट पहने बैठे हैं और राहुल गांधी एक जैकेट पहन के, क्या ये जन्म पत्री में कोई ग्रह ऐसा होता है जिसमें लग जाए कि आपको ठंड का गर्मी का इसको असर ही नहीं पड़ेगा? हमारे यहाँ के डिप्टी सीएम है, उन्होंने तो बाकायदा ये अनाउंस कर दिया कि हम एक डॉक्टरों की टीम से बैठाएंगे, रिसर्च कराएंगे कि राहुल गांधी को ठंड क्यों नहीं लगती। अब वो पता नहीं रिसर्च हुई नहीं हुई uttar pradesh में, लेकिन क्या कोई ऐसा जन्म पत्री में भी योग होता है कि आदमी सुख दुख धूप छांव ठंड इनसे भी निजात पा सकता है? कोई ऐसा स्टार भी होता है क्या?
शेरों का शेर ये होता है, उसके अंदर जबरदस्त आत्मविश्वास, निराशा नाम की कोई चीज ना हो और हमेशा हर चैलेंजेस को फ्रंट से हेड ऑन करता हो, वो सच्चे मायने में शेर माना गया है। राहुल गांधी तपस्वी ज्यादा हो गए हैं, राजनीतिक कम रह गए हैं, वो पॉलिटिशियन नहीं है। मैंने हर प्रोग्राम में आपको कहा था कि उसके अंदर जो ट्रेसेस हैं एक संत के आ गए हैं।
तो राहुल गांधी टी शर्ट में चल दिए, इसका मतलब उनकी जन्म पत्री में है।
जी।
प्रधानमंत्री की जन्म पत्री में ऐसा क्या हुआ कि वो लक्षद्वीप पर गए हैं, वहां भी, भी कह रहे हैं हम टूरिस्ट को बढ़ावा देने आए हैं, लेकिन टूरिस्ट को बढ़ावा देने के लिए चार एक ही दिन में एक ही जगह कुर्सी पे बैठे बैठे कपड़े चेंज हो जाते हैं उनके, इतने कपड़े चेंज हो जाते हैं कि पूछिए मत।
<laughs>
ये कौन सा, ये कौन सा योग होगा? योग से भोग या भोग से योग?
तो मोदी जी का शायद अट्रैक्शन ये रहा होगा, इसीलिए उन्होंने कहा एक बार प्रधानमंत्री बने हैं तो जिंदगी भर के आनंद उठा लो, तो वो आनंद उठाने के लिए आए हैं यहाँ पर।
एक बात है राजीव जी, अब राम मंदिर की बात हुई है तो उस पर चर्चा कर लें हम लोग की राम मंदिर की डेट आ गई है, प्रधानमंत्री जी रहेंगे वहां पे, प्राण प्रतिष्ठा करेंगे। क्या है मुहूर्त 22 जनवरी का, कैसा रहेगा राम मंदिर का टोटल आपकी भविष्यवाणी क्या है उसके सीन को लेकर?
अधूरे मंदिर में प्राण प्रतिष्ठा नहीं की जा सकती।
नमस्कार, मैं Sanjay sharma, आप देख रहे हैं 4PM News Network। मेरी शक्ल देखकर आप चौंक रहे होंगे कि आज मैं कैसे चश्मा वश्मा लगा के जैकेट पहन के आपसे बात कर रहा हूँ। तो मेरी आंखों में इन्फेक्शन हो गया है, तो आंखें बहुत दर्द कर रही थी, तो मन भी नहीं कर रहा था आज शो करने का, लेकिन संडे के दिन और सबको राजीव नारायण जी का ज्योतिष ज्ञान सुनना होता है, तो चश्मा वश्मा लगाया, फिर आपसे बात करने के लिए आया, क्योंकि आंखें बिना चश्मे के बहुत लाल हैं, आपसे बात नहीं कर सकता था मैं।
तो मैं आज आपको राजीव जी से बात करूँगा और पहले मैं वही घोषणा कर दूं जो मैं हमेशा करता हूं कि अगर आपका ज्योतिष में यकीन है तो आप इस शो को देखिए, यकीन ना हो तो बिल्कुल मत देखिए। कुछ राज्यों के चुनाव को लेके राजीव जी की भविष्यवाणियां गलत भी हुई हैं, लेकिन काफ़ी सही भी हुई हैं। तो ये आपका विवेक है, आप उनका शो देखें या ना देखें। बहुत सारे वामपंथी दोस्त मेरे हैं, वो नाराज हो जाते हैं कि ज्योतिष पे बात क्यों करते हो, लेकिन मैं हमेशा कहता हूँ कि ज्योतिष भी एक विधा है, बड़े-बड़े विश्वविद्यालयों में पढ़ाई जाती है। सुप्रीम कोर्ट ने भी कहा है कि ज्योतिष एक विधा है। तो राजीव जी से आज बहुत जोरदार बात हुई है। राहुल गांधी की भारत जोड़ो न्याय यात्रा जो हो रही है उसके क्या रिजल्ट आएंगे, और राज, राम मंदिर के मुद्दे पर राजीव जी ने आज जो कहा है वो एक परमाणु बम जैसा फटना है। मुझे उम्मीद नहीं थी कि इतनी जबरदस्त बात आज वो राम मंदिर के निर्माण को लेके कहने जा रहे हैं। आप हिल जाएंगे वो पूरी बात सुन के। पूरा इंटरव्यू सुनिएगा। इस बार राजीव जी ने जो खुलासे किए हैं वो बिल्कुल अप्रत्याशित थे, मेरे लिए भी अप्रत्याशित थे कि ऐसी ऐसी चीजें हो सकती हैं। ईश्वर करे वो सब ना हो जो उन्होंने राम मंदिर के अगर 22 जनवरी को प्रधानमंत्री जी प्राण प्रतिष्ठा करते हैं तो कितनी कितनी अशुभ बातें हो रही हैं। मैं कहूँगा ईश्वर से प्रार्थना प्रार्थना करूंगा कि वो सब ना हो, ये भविष्यवाणी राजीव जी की गलत हो। एक रिक्वेस्ट करूंगा आपसे, आप मेरे दोस्त हैं, मेरे साथी हैं, इस चैनल में नीचे, आप इस वीडियो के नीचे एक ज्वाइन बटन है, चैनल को अगर ज्वाइन करेंगे मेरी मदद मिलेगी, मैं आपका आभारी होऊंगा। Subscribe भी करिएगा, ज्वाइन जरूर कीजिएगा। चलते हैं सीधे राजीव जी के पास एक धमाकेदार भविष्यवाणियों को सुनने के लिए। स्वागत है राजीव जी आपका 4PM News Network में। उड़ीसा में मौज कर रहे हैं आप, आप बहुत घूमते हैं और इन दिनों मैं, मेरा मन करता है कि मैं भी आपकी तरह कभी ऑस्ट्रेलिया कभी उड़ीसा घूमता रहूं। आपके तो चाहने वाले हैं और अब तो आप बता रहे हैं कि अमेरिका से बुलावा आया, आपके संग मेरा ही बुलावा आ गया। तो हम में एक वो कहावत है ना, गेहूं के संग घुन पिस जाता है, यहाँ तो उल्टा हो रहा है, यहाँ गेहूं के संग बथुए को भी पानी लग जा रहा है। मैंने सोचा नहीं मुझे कौन बुलाएगा, आपके चक्कर में मुझे भी आपके संग अमेरिका में बुलावा आ रहा है।
हम्म।
चलिए दोनों लोग भाई लोग वहाँ मिलके हनुमान जी की कथा सुनेंगे। राजीव जी आज के विषय पे आता हूँ। राहुल गांधी की भारत जोड़ो न्याय यात्रा जो है उसका समय पिछली बार नहीं निकल पाया था, आपने दिन बताया था, अब तो समय भी आ गया है कि इतने बजे राहुल गांधी यात्रा शुरू करेंगे। आपका समय से कैलकुलेशन ज़्यादा होती है, तो जो समय निकल के आया है कि भारत जोड़ो यात्रा इतने बजे स्टार्ट होगी, तो ये ये भारत जोड़ो न्याय यात्रा का इस बार का समय कैसा है, क्या संकेत है, क्या मुहूर्त है और क्या उम्मीद है इस बार इस यात्रा से?
जी। जी, देखिए जैसे अभी आपने मेरी उड़ीसा की विजिट का रेफरेंस किया तो मैं आपके दर्शकों को ये जानकारी देना चाहता हूं कि मैंने उड़ीसा से ही 4 साल की इंजीनियरिंग की थी 1982 से 86 तक। तो उड़ीसा मेरे मतलब उड़ीसा ने वो मुझे फाउंडेशन दी जो मैं जिसको हमेशा हमेशा ऋणी रहूंगा। और दूसरा बात यह है कि भारत हमारे जो हिंदू धर्म के जो शंकराचार्य जी ने जो 4 धाम स्थापित किए थे, उसमें 4 धामों में से एक बहुत महत्वपूर्ण धाम जगन्नाथपुरी का धाम यहाँ पर है।
और बाकी जो तीन धाम है वो एक द्वारका में है, एक रामेश्वर में है और एक बद्रीनाथ में। तो ये चारों दिशाओं में है। उड़ीसा चूंकि पूरब में है तो पूरब का धाम जगन्नाथपुरी है, पश्चिम में द्वारका है, उत्तर में बद्रीनाथ है और दक्षिण में रामेश्वरम है। तो इस तरह से हमारे शंकराचार्य ने धर्म की जब स्थापना की थी तो चारों देश के कोनों में धर्म मठ बना दिए थे। इसीलिए हमारे हिंदू संस्कृति के अनुसार सर्वोच्च जो पद है किसी भी संत का, महात्मा का, मतलब ये बेसिकली कस्टोडियन है आपके धर्म के हमारे देश में शंकराचार्य, चार शंकराचार्य जो मठ जो मैंने आपको बता दिए। इसके अलावा और ये जो मंदिर है यहाँ के बारहवीं शताब्दी में यहाँ के गंगा वंश के राजा ने जगन्नाथपुरी का मंदिर बनवाया था। तो मुझे मंदिर, मैं जब चार साल की इंजीनियरिंग की तो मुझे सौभाग्य नहीं मिला था, मैं आ ही नहीं पाया था, मेरे पास पैसे भी नहीं थे कि मैं जगन्नाथपुरी या भुवनेश्वर घूम पाऊं। तो मैंने इस बार पहले दूसरी जनवरी को साल के शुरुआत में जगन्नाथ भगवान के दर्शन किए और कोणार्क का सूर्य मंदिर भी मैंने देखा, जो अकेला पूरे भारतवर्ष में सूर्य का एक ही मंदिर है, और उसको तेरह तेरह सौवीं शताब्दी में नरसिंह देव कोई राजा हुए उन्होंने बनाया। इसके साथ साथ एक भुवनेश्वर जो यहाँ की राजधानी है उसका भी एक आध्यात्मिक महत्व है। यह है कि भुव के, भुव कहते हैं भूमि को, और भूमि के ईश्वर भुवनेश्वर, इसी से नाम भुवनेश्वर पड़ा। तो यहाँ लिंगराज मंदिर है ग्यारहवीं शताब्दी का, ग्यारहवीं शताब्दी का लिंगराज मंदिर है, जो शिव जी का स्वयंभू क्या नाम है हुआ है, मतलब पृथ्वी से स्वतः उत्पन्न हुआ है उस लिंग। और उस मंदिर के प्रांगण में एक सौ आठ मंदिर हैं और पूरे भुवनेश्वर में सवा लाख मंदिर हैं। इसको पूरब भारत के पूरब का काशी कहा जाता है। ये जो हमारा काशी है उसका उतना ही महत्व भुवनेश्वर का भी है। तो इस तरह के दुर्लभ दर्शन करने का मुझे प्राप्त हुआ। एक हिस्टोरिक इवेंट और सुना देता हूं। यहाँ धौलीगिरी करके एक पहाड़ी है भुवनेश्वर में, जहां पर मौर्य वंश के राजा जो अशोक थे, उनका युद्ध जो हुआ था कलिंग नरेश के साथ, ईसा से लगभग ढाई सौ तीन सौ साल पहले, उस युद्ध में डेढ़ लाख लोग मारे गए थे, डेढ़ लाख लोग, और सत्तर अस्सी हजार, मतलब उस जमाने में, और सत्तर अस्सी हजार लोग घायल हुए थे। तो बताते हैं कि वहां पर जो जगह है वहां दया नदी है, उस दया नदी का पानी खून से लाल हो गया था। और महत्व इसलिए है कि आज ये संदर्भ में हमारे जो देश में माहौल है उसी से जोड़ रहा हूं, उसी लिंक में आ जाएगा। तो वहां पर किसी बौद्ध भिक्षु के संपर्क में आने से अशोक के अंदर हृदय परिवर्तन हुआ। अशोक ने अपनी तलवार वहीं समर्पण कर दी थी, जमीन में गाड़ दी थी, ऐसा लोग बताते हैं। और वहां से वो बौद्ध भिक्षु बन गया था। तो वो अहिंसा, हिंसा छोड़ के अहिंसा पर यहाँ पर आया और उसने सारे जीवन में अपने अहिंसा के मार्ग पर और सुख, शांति, प्रेम, आनंद, इसका ही संदेश अपने जीवन में दिया। तो एक, एक इंटरेस्टिंग पार्ट मैं आपको बताता हूं कि एक मैंने कोणार्क मंदिर में एक बहुत अच्छी प्रतिमा देखी थी, क्योंकि तेरह शताब्दी का है, ऊपर शेर है, उसके नीचे हाथी है और उसके नीचे जो है एक मनुष्य जो है कुचला हुआ पड़ा है हाथी के पैरों में। तो उसका जो है वहां पर बहुत आध्यात्मिक महत्व ये बताया गया कि सूर्य जो है शक्ति का प्रतीक है और लक्ष्मी का प्रतीक हाथी को माना गया और मनुष्य तो मनुष्य है ही। तो उसमें यह कहा कि शक्ति और पैसा मनुष्य की को मार देते हैं। शब्द सुने मेरे, ज्यादा पैसा आ जाए, ज्यादा शक्ति आ जाए तो आप बेसिकली आपके चरित्र का, आपके व्यक्तित्व का पतन हो जाता है। तो ये बात मैंने इसलिए कहा क्योंकि आ, आ, हाँ, एक और चीज मैं बता देता हूं, एक हिस्टोरिकल जानकारी है, क्योंकि पहली मेरी विजिट यात्रा थी तो दर्शकों के लिए एक इंफॉर्मेशन नॉलेज है कि उस जमाने में उस बौद्ध भिक्षु ने एक भविष्यवाणी की थी कि 2300 साल बाद भारत में पुनः जो है बौद्ध धर्म की स्थापना होगी। तो वो कैसे स्थापना हुई कि वो बौद्ध, एक जापान का बौद्ध भिक्षु नाइनटीन्थ सेंचुरी में महात्मा गांधी को मिलता है और महात्मा गांधी को वर्धा में मिला, वो वर्धा में साथ में रहा और उस महात्मा गांधी को उसने वहां से हिंसा का जो बेसिकली महात्मा गांधी जी का जो संदेश था वो उस बौद्ध भिक्षु के प्रभाव से आया है। और महात्मा गांधी भी अपनी प्रार्थना के साथ कोई बौद्ध धर्म करते थे। तो मतलब अशोक के टाइम में जो अहिंसा का संदेश चला वो रिपीट हुआ। देखिए भारतवर्ष की आजादी में सभी लोगों का योगदान था और इसमें युवाओं का भी रहा है सबका, लेकिन मूलतः अहिंसा के मार्ग के चलने के कारण आपकी जो है आपको मिली थी आजादी। और उसी को लिए देखिए सऊदी अरब के अभी शेख ने, जो किंग होता है सऊदी अरब का, उसने यूनाइटेड नेशन में लेक्चर दिया था, महात्मा गांधी को कोट किया है कि आज जो दुनिया में नाना प्रकार जगह जगह युद्ध हो रहे हैं, तो उन्होंने कहा आज पूरे संसार को गांधी की आवश्यकता है। मतलब मैं इसलिए बात संदर्भ सुना रहा हूं कि अहिंसा हमारे जीवन में क्यों आवश्यक है और अहिंसा के बिना ये संसार एक परिवार नहीं रह सकता। तो आज जो भारत जोड़ो न्याय यात्रा है, भाई भारत जोड़ने का मतलब क्या है? बेसिकली जो भेदभाव, क्रोध और हिंसा, नफरत, झूठ, असत्य के कारण जो हमारा समाज में बंटवारा हम दिखाई देते हैं, जात पात का जो भी हमारी जो राजनीतिक विचारधारा है, उसके कारण ये यात्रा जो निकल रही है, वो यात्रा की जो तारीख है चौदह जनवरी, पिछली बार आपने कहा ही था वो चौदह जनवरी से है। मैं आज दर्शकों को आपके ये कुंडली दिखाना चाहता हूं। ये कुंडली देखें, समय देख लें दर्शक, ये बारह बजे की कुंडली है। ये बारह बजे मैंने इंडियन एक्सप्रेस में ऑनलाइन समय देखा था कि ये बारह बजे से यात्रा शुरू करेंगे। तो बारह बजे पे जो मेष लगन की कुंडली बनी है, मेष लगन का स्वामी होता है मंगल, वो मंगल भाग्य के स्थान में है।
मतलब इससे ज्यादा बड़ा राजयोग नहीं माना जाता। राजयोग के फंडामेंटल प्रिंसिपल ज्योतिष के जानकार जानते होंगे कि केंद्र त्रिकोण के संबंध से राजयोग बनता है। तो लग्न का स्वामी सब, it is a highest order, ज्योतिष में यह कहा जाता है कि लग्न का स्वामी अगर नौवें घर में चला जाए भाग्य स्थान में, तो इससे ज्यादा सुंदर जीवन नहीं माना जाता। तो एक संकेत तो भारत जोड़ो न्याय यात्रा का ये मिल रहा है कि ये एक न्याय यात्रा वास्तव में न्याय करने, और नौवां घर न्याय का भी होता है। तो मेरी आज ये भविष्यवाणी है इस आज के प्रोग्राम में कि ये न्याय यात्रा सचमुच सचमुच न्याय और जोड़ने का, मतलब जो भेदभाव दूर करके जोड़ने का संदेश जनता तक पहुंचा पाएगी। It will be very very successful yatra, very very successful, क्योंकि इसमें दो चीजें हुई हैं। जिसने भी ये समय कैलकुलेट किया और जिसने भी उनको गाइड किया उनकी मैनेजमेंट टीम में, ये बहुत सुंदर लगन निकाला है। मेष लगन राहुल गांधी का सातवां घर है राहुल गांधी की कुंडली में। मैंने आप लोगों को राहुल गांधी की कुंडली भी ये डिस्कस की थी आपके प्रोग्राम में। ये राहुल गांधी की हॉरोस्कोप है। तो ये राहुल गांधी की कुंडली में ये मेष लगन ये सातवें घर में आता है। तो सातवां घर होता है मान प्रतिष्ठा का। तो इससे क्या है, राहुल गांधी की इमेज जो है मान प्रतिष्ठा और ज्यादा बढ़ने वाली है। एक तो ये हो गया। तो राहुल गांधी की कुंडली के हिसाब से भी ये समय बहुत भाग्यशाली हो गया। इसके साथ एक और कुंडली मैं आपके डिस्कस करना चाहता हूं, इंडिया अलायंस की। ये इंडिया अलायंस जो बना है, ये इंडिया अलायंस है, और इस इंडिया अलायंस में वो ये छठवां घर आता है, और छठवां घर होता है हमारी फाइट का, लड़ाई का, संघर्ष का। तो ये इंडिया अलायंस को भी ये यात्रा एक नए संघर्ष की ऊर्जा प्रदान करेगी। मतलब इस यात्रा से कई सारे फायदे होने वाले। राहुल गांधी की व्यक्तिगत छवि पूरे विश्व में फिर से चमकेगी। दूसरी बात है कि ये यात्रा अपने आप में बेहद सक्सेसफुल। दर्शक मेरी बात को नोट करके रखें, it will be a remarkable and very historic yatra जो वास्तव में जनता जनार्दन में एक इंपैक्ट छोड़ के जाएगी। तीसरी चीज है कि जो एनर्जी इंडिया अलायंस को लड़ने की दी गई, जो उनके किसी तरह से सत्ता में वापस आने का या राजयोग का संकेत दे रही है। कई मायने में ये यात्रा सफल होने वाली है।
राजीव जी, आपका कहना है कि इस यात्रा से कांग्रेस का सत्ता में आने का योग बन रहा है, यानी इलेक्शन के 3-4 महीने बचे हैं और आपका संकेत है कि इस यात्रा की शुरुआत जिस ग्रह से हुई है उस ग्रह से यात्रा होगी, यात्रा बहुत सफल रहेगी और यात्रा के जो परिणाम होंगे वो कांग्रेस को सत्ता दिला सकते हैं 2024 में।
दोनों कांग्रेस ही नहीं, इंडिया अलायंस को भी, क्योंकि वो इंडिया अलायंस की और उसको, हाँ, क्यों एक बात मैं आपको बता रहा हूँ कि इस यात्रा में क्या है, एक तो बृहस्पति लगन में बैठा है, तो मतलब सही मायने में धर्म और न्याय की बात हमारे वैदिक ज्योतिष में जो, केवल एक ही ग्रह करता है, वो है हमारा जुपिटर, और जुपिटर इस कुंडली का नौवें घर का लॉर्ड होकर के लगन में संबंध बना रहा है।
इंडिया गठबंधन।
तो लग्नेश नौवें घर में और नौवें घर का लॉर्ड जो है लगन में, तो इसमें लगन और नौवें घर का एक्सचेंज भी हो रहा है, तो ये एक बेहद महत्वपूर्ण राजयोग बन जाता है। तो इसका मतलब ये हैगा जी, तो ये जो है ना सभी तरह से एक एक और भी चीज है, राजनीति आज के डेट में देखिए संजय जी, परसेप्शन का गेम है कि जो हमारी जो हमारी सत्ता में पार्टी है वो ईडी सीबीआई भेज करके विपक्षी नेताओं का सारा परसेप्शन खराब कर दिया। मतलब एक तरह से संदेश देश में ये दे दिया ये सब भ्रष्ट हैं, जबकि हो विपरीत रहा है कि जितने भ्रष्ट हैं वो उनकी तरफ जाकर के उनकी पार्टी ज्वाइन कर लेते हैं और सत्ता की मलाई खा रहे हैं। देश दुनिया देख रही है। तो ये जनता का जो मानस है, जो मन, जो उसका जो परसेप्शन है, जो उसकी थिंकिंग है, वो कब चेंज होगी? तो चेंज करने के लिए नेताओं को रैलियां करते हैं या रैली लोग भाषण करते हैं या पदयात्रा करते हैं। तो सही मायने में इस चुनाव को प्रभावित, जो लोकसभा का चुनाव आने वाला है, इस, इस यात्रा में एक अच्छा रिजल्ट ये मिलेगा कि जनमानस के, के जो परसेप्शन को इंडिया अलायंस के प्रति मोड़ने में, जोड़ने में और डाइवर्ट करने में बहुत हेल्पफुल होगा ये। तो इसका मतलब है लोगों की सोच बदलेगी और लोग उसको प्रशंसा करेंगे इस भारत जोड़ो न्याय यात्रा के, जिसके कारण वो इलेक्शन प्रभावित होगा।
तो राजीव जी, राहुल गांधी की व्यक्तिगत छवि एक लीडर के तौर पे और बल्कि इस यात्रा में फिर वो एक हाफ टी शर्ट पहन के चल देंगे, ये ये शरीर को कौन सा ग्रह ऐसा होता है कि आप शरीर को साध लेते हैं? आप देखें, मैं लेदर की जैकेट पहने बैठा हूँ, आप भी एक बढ़िया तापमान में जैकेट पहने बैठे हैं और राहुल गांधी एक जैकेट पहन के, क्या ये जन्म पत्री में कोई ग्रह ऐसा होता है जिसमें लग जाए कि आपको ठंड का गर्मी का इसको असर ही नहीं पड़ेगा? हमारे यहाँ के डिप्टी सीएम है, उन्होंने तो बाकायदा ये अनाउंस कर दिया कि हम एक डॉक्टरों की टीम से बैठाएंगे, रिसर्च कराएंगे कि राहुल गांधी को ठंड क्यों नहीं लगती। अब वो पता नहीं रिसर्च हुई नहीं हुई uttar pradesh में, लेकिन क्या कोई ऐसा जन्म पत्री में योग होता है कि आदमी सुख दुख धूप छांव ठंड इनसे भी निजात पा सकता है? कोई ऐसा स्टार भी होता है क्या?
जी बिल्कुल, ऐसा होता है ना कि ये जो कुंडली का जो सातवां घर होता है ये ध्यान का होता है, ध्यान मेडिटेशन जिसको कहते हैं। तो राहुल गांधी की कुंडली में जन्म में बृहस्पति यहाँ बैठा है और अभी इस समय गोचर में बृहस्पति जो है सातवें घर से ध्यान के हाउस से जा रहा है। तो राहुल गांधी का तपोबल बहुत ज्यादा बढ़ चुका। एक और चीज मैं इसमें इंटरेस्टिंग देख रहा था कि चंद्र कुंडली में राहुल गांधी के सातवें घर में मंगल और सूर्य इकट्ठे हैं जो लगन को दृष्टि दे रहे हैं। इसका अर्थ ये होता है संजय जी कि बेहद बोल्ड किस्म का व्यक्ति है ये तो।
मतलब ये कहता है शेरों का शेर, शेरों का शेर ये नहीं होता कि गाली बकना शुरू कर दे, शेरों का शेर ये होता है उसके अंदर जबरदस्त आत्मविश्वास, निराशा नाम की कोई चीज ना हो और हमेशा हर चैलेंजेस को फ्रंट से हेड ऑन करता हो, वो सच्चे मायने में शेर माना गया है। तो राहुल गांधी की कुंडली में दो क्षत्रिय ग्रहों का प्रभाव चंद्र कुंडली में चंद्रमा को प्रभावित कर रहा है, इसीलिए राहुल गांधी मेंटली इतना टफ है कि उसको सर्दी गर्मी का एहसास नहीं होता। तो दो चीजों से समझ लीजिएगा कि शारीरिक बल आपके अंदर इतना ज्यादा हो, मतलब ऊर्जा, और आपके अंदर पराक्रम का हाउस भी इसका मतलब पराक्रम अच्छा हो, तो, तो ये शारीरिक दृष्टि से हो गया। और मानसिक दृष्टि से तब माना जाता है जब आप ध्यान मेडिटेशन करते हो। तो राहुल गांधी ने जो विपासना जो की है, विपासना जो कोई बौद्ध धर्म की एक मेडिटेशन प्रोसेस है, जिसका सही मायने में दर्शकों को आपको मीनिंग बता देता हूं कि बौद्ध धर्म ये कहता है कि ध्यान अपने प्राण पर लगाना, मतलब आपका ब्रेथ है उसी को ऊपर मेडिटेट करना ही कॉल इज कॉल्ड विपासना। तो राहुल गांधी ने वर्षों तक ये विपासना जो की है, इसके कारण राहुल गांधी तपस्वी ज्यादा हो गए हैं, राजनीतिक कम रह गए हैं। वो पॉलिटिशियन नहीं है। मैंने हर प्रोग्राम में आपको कहा था कि उसके अंदर जो ट्रेसेस हैं एक संत के आ गए हैं। तो वो जब आप जैसे ही उस चीज में जाते हो, संत के अंदर वैराग है। और देखिए एक टी शर्ट में पहुंचना मतलब है वैराग। हमारे मोदी जी जैसे बहुत सारी ड्रेस बदल लेते हैं, वो भोग है, लेकिन वो राहुल गांधी योग की तरफ चला गया है। मतलब हमारे यहाँ जो भारतीय संस्कृति है वो उसका चिंतन जानते हैं, भोग से योग की तरफ है, और जो वेस्टर्न फिलोसफी है वो भोग की है, मतलब खाओ पियो आहार निद्रा मैथुन, खाओ पियो मौज करो फिर मर जाओ। लेकिन भारतीय संस्कृति के नहीं, मरना है तो हमें मोक्ष पाना है, तो भोग से एंजॉयमेंट से डिटैचमेंट की तरफ हमारी ये भारतीय फिलोसफी है। तो राहुल गांधी के अंदर वो आ चुकी है, ये डिटैचमेंट का सिंबल है, तो वो व्यक्ति एक टी शर्ट में रहता है। और दूसरा उसको हाँ, सर्दी गर्मी लगती है।
आप नहीं, आप
और मैंने आपको गीता के श्लोक में कहा भी था, 12वें अध्याय में भगवान ने कहा है, समय शत्रु च मित्रे च तथा मान अपमानयो शीतेष्ण सुख दुखेशु सम संग विवर्जित है। हे अर्जुन, जो व्यक्ति शत्रु और मित्र में समान रहता हो, सुख दुख में समान रहता हो, सर्दी गर्मी में समान रहता हो, मतलब वो विचलित ना हो सर्दी और गर्मी से, ऐसा भक्त मुझे प्रिय है। तो राहुल गांधी तो कृष्ण के अनुसार, कृष्ण के डेफिनेशन के अनुसार तो उनके प्रिय भक्त बन चुके हैं। भक्ति का मतलब वो घंटा घंटा घड़ियाल और तिलक लगाना नहीं होता। याद करें हमारे उत्तर भारत के लोग जो पीले कपड़े पहन के घंटा घड़ियाल बजाते हैं तिलक लगा के, नहीं नहीं नहीं, भक्ति का मतलब यह है कि आपके अंदर वैराग्य जैसे जैसे आता जाएगा, डिटैचमेंट आपके अंदर ये सिंबल है कि आपके अंदर ये परमात्मा का तत्व बढ़ रहा है। तो राहुल गांधी के अंदर वो चीज आ चुकी
आपने कहा योग से भोग और भोग से योग, तो राहुल गांधी टी शर्ट में चल दिए, इसका मतलब उनकी जन्म पत्री में है
है। हाँ।
जी।
प्रधानमंत्री की जन्म पत्री में ऐसा क्या हुआ कि वो लक्षद्वीप पर गए हैं, वहां भी, भी कह रहे हैं हम टूरिस्ट को बढ़ावा देने आए हैं, लेकिन टूरिस्ट को बढ़ावा देने के लिए चार एक ही दिन में एक ही जगह कुर्सी पे बैठे बैठे कपड़े चेंज हो जाते हैं उनके, इतने कपड़े चेंज हो जाते हैं कि पूछिए मत।
<laughs>
ये कौन सा, ये कौन सा योग होगा? योग से भोग या भोग से योग?
नहीं, वो बेसिकली वो भोगी, वो वेस्टर्न फिलोसफी है, भोगी का, ये भोगी का व्यक्तित्व होता है। जो इंसान ये सोचता है कि मैं जिंदगी एक ही दी है भगवान ने, खूब खाओ पियो मौज करो, तो उस तरह का व्यक्तित्व हो सकता है उनका। उनकी कुंडली चूंकि मेरे पास, मैंने बता दिया था 17 सितंबर 1950, मुझे जैसे लोगों ने बताया कुंडली वो जन्म समय नहीं है, तो मैंने उनकी कुंडली की चर्चा करना बंद कर दी। निश्चित रूप से उनका शुक्र जो है ज्यादा ब-, बलशाली होगा। शुक्र जो है सांसारिक सुखों के प्रति लालसा बढ़ाता है, तो मोदी जी का शायद अट्रैक्शन ये रहा होगा, इसीलिए उन्होंने कहा एक बार प्रधानमंत्री बने हैं तो जिंदगी भर के आनंद उठा लो, तो वो आनंद उठाने के लिए आए हैं यहाँ पर, मौज करने के लिए।
राजीव जी, ये, ये आपने शुक्र की दशा वो कर दी, जिक्र कर दिया। मेरे भाग्य का शायद स्वामी है शुक्र। आपने तो मेरी जन्मपत्री देखी है और मेरी शुक्र की महादशा चल रही है, तो मतलब मेरे पास भी ऐसे ऐसे बढ़िया बढ़िया जगह घूमने का ऑफर मिलते रहेंगे।
हम्म। हाँ, हाँ, हाँ। देखिए, परमात्मा ने बेस तो बनाया है आपका। देखो, आप याद करो कि जब हमने पहला प्रोग्राम किया था तो उसमें आपने पूछा था, तो मैंने कहा आग लगा देगा। और परमात्मा की कृपा से पहले बात तो मैं आपको और आपकी सारी टीम को बहुत बहुत बधाई देता हूं कि आपने 25 लाख का मैजिक फिगर क्रॉस कर लिया है। तो ये बहुत अपने आप में इसीलिए देखो कि वो शुक्र की दशा थी जो वैभव की, वैभव जो कहते हैं लग्जरी वैभव, और जो, और आपका तो जो चैनल है, जो जितना भी मीडिया एंटरटेनमेंट है, ये वीनस के शुक्र के फील्ड में आते हैं। तो वो उस ग्रह ने आपको वो दिया है और आपकी जितनी फॉलोइंग्स बढ़ गई है, उस, आपको बता ना वीनस जो है सोशियोलॉजी समाजशास्त्र का भी कारक है, मतलब समाज में एक्सपेंशन अगर होगा सोसाइटी में, उसके लिए भी वीनस को देखा जाता है। तो वो शुक्र के आपको पूरे पूरे फल मिल रहे हैं।
अच्छा, ये आचार्य जी यही कारण है क्योंकि मैंने देखा कि एक साहब है लंदन में, वो 4 PM के इतने दीवाने, उन्होंने वीडियो भेजा, एक कोठी है बड़ी सी और एक मर्सिडीज कार है। वो कह रहे हैं कि आपको यकीन नहीं हो, मैं कोठी आपके नाम कर दे रहा हूँ, ये गाड़ी आपकी, आप लंदन में शिफ्ट हो जाइए, आपको इंडिया में डर नहीं, इंडिया में डर नहीं लगता।
अरे वाह!
मैं कहा डरता तो मैं ईश्वर से दोस्त है मेरे, तो मैं तो ईश्वर से भी ऐसी बातें करता हूँ, तो मैं डरूंगा वरूंगा क्या। लेकिन मैं दीवानगी देख रहा हूँ, आज सुबह, आज ही दुबई से भी फोन आया, वो साहब मुझे दुबई बुलाना चाहते हैं। और एक तो आपने ही बताया मुझे, जो आपके भक्त हैं, हमें
मैंने बताया था ऑस्ट्रेलिया का बताया, मैंने अमेरिका का बताया। हाँ, अमेरिका में, अमेरिका में डिमांड आई है कि संजय जी से कहिए कि वहां के अमेरिका के राष्ट्रपति के चुनाव की भविष्यवाणी के ऊपर आपको लेकर के आए अमेरिका में एक प्रोग्राम करें।
अमेरिका बताया। हाँ, ये
तो हमें क्योंकि इस 2024 में अब अमेरिका के राष्ट्रपति के मतलब दुनिया का सबसे शक्तिशाली ताकतवर जो राजा है वो अमेरिका का प्रेसिडेंट है, और इसी वर्ष उनका प्रेसिडेंट का इलेक्शन होना है नवंबर में।
क्या बात है, बिल्कुल।
उनके यहाँ डेट फिक्स होती है, 8 नवंबर को ही वोटिंग होती है।
हम्म। <coughs> तो वो लोग चाहते हैं कि अमेरिका चल के मैं और आप शो करें।
हाँ, वो शो करें और उसमें जैसे हम लोग ज्योतिष का कर रहे हैं तो वो कह रहे हैं कि प्रेडिक्शन आप यहाँ पर आकर के करो, यूएस में जाकर के।
अच्छा ये बताइए राजीव जी, मैंने तो सोचा नहीं था कि ऐसे ये ऑस्ट्रेलिया है, लंदन है, अमेरिका है, दुबई से ये जो कॉल आ रही है 4PM को लेके, ये सब शायद शुक्र मेरी राशि में है, मेरी शुक्र की महादशा चल रही है 27 तक, तो 2027 तक मेरा यही जलवा बना रहेगा।
जी, ऐसा है जैसे मैंने जब अभी आपको भारत जोड़ो न्याय यात्रा की हॉरोस्कोप दिखाई थी ना, तो उसमें यही तो बताया था कि जब भी व्यक्ति का नौवें घर भाग्य स्थान का संबंध बन जाए ना लगन से, तो ऐसे व्यक्ति के लिए वो भाग्यशाली समय होता है। तो वो चूंकि आपके भाग्य स्थान के ग्रह की दशा चल रही है शुक्र की, इसीलिए ये आपको सुख मिलता है, इसीलिए सुख।
ये बात तो, ये बात तो सही है राजीव जी। आजकल तो कहते हैं ना पांचों उंगली घी में और सिर कढ़ाई में, इतना ज्यादा लोग पसंद कर रहे हैं, इतना ज्यादा लोग कर रहे हैं, तो खैर अब दर्शक कहेंगे हम अपनी बातें लेके बैठ गए।
नहीं नहीं, अच्छी बात है। ईश्वर को धन्यवाद, हमें हनुमान जी को धन्यवाद, ईश्वर को धन्यवाद देना चाहिए कि उनकी कृपा हम पर बनी रहे और आप निष्पक्ष हैं, वो भी एक परमात्मा का आशीर्वाद आपके ऊपर है, इसीलिए वो लोग आपको पसंद कर रहे हैं।
बात सही।
देखिए सत्य ये जरूर है कि कलयुग है और कलयुग में 75% 80% असत्य मतलब झूठ, फरेब, धोखाधड़ी ये डोमिनेट करेगी, लेकिन 20% सत्य फिर भी लोगों को प्राण फूंकने का काम करता है। 20% ही सत्य है।
और बिल्कुल ठीक है। अच्छा राजीव जी, एक चीज और अच्छी है, ऐसा नहीं है कि बड़ा ही आदमी बुला रहा है, अमेरिका लंदन वाले बुला रहे हैं।
सत्य करता
मध्य प्रदेश का दौरा करने का एक ढाबे पे रुके, बिल्कुल निर्जन सा जगह पे थी, वहाँ ट्रक ड्राइवर उतर के आया, वो ट्रक ड्राइवर वहाँ बैठ के ट्रक में मेरा ही वीडियो देख रहा, 4PM का देख रहा था। और अभी ट्रक ड्राइवरों की स्ट्राइक हुई, सबसे पहले 4PM ने उनकी स्ट्राइक उठाई, मुद्दा उठाया, उन पे निधि ने शो किया और आप कल्पना करेंगे वो 20-25 लाख से ज़्यादा उसके व्यू आ गए, मतलब शायद सभी ट्रक वालों ने वो देखा होगा।
क्या बात।
तो मैं देखता हूँ कि गार्ड हैं, चपरासी हैं, ड्राइवर हैं, ये लोग भी 4PM देखते रहते हैं, इनको लगता है कि कोई तो बोल रहा है। खैर ये हम अपनी बातें बहुत सारी हो गई।
जी, बिल्कुल बिल्कुल।
तो राजीव जी, अब न्याय यात्रा के बाद एक
आपको याद होगा संजय जी, मैंने एक हॉरोस्कोप आपके प्रोग्राम पे शेयर की थी, ये मोदी जी की ओथ की ओथ सेरेमनी की हॉरोस्कोप है।
हाँ, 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 हाँ।
30 मई 2019 को सात बज के छह मिनट में मोदी जी ने ओथ ली थी। इस ओथ में मैंने आ, किसानों का आंदोलन, मतलब सत्ता शासन में आने से पहले ही किसानों का आंदोलन और इस तरह का लेबर और इन सब का विद्रोह भी बताया था, जो रिसेंटमेंट है, जो डिस्ट्रेस है। तो अब आप देखिए कि ये सरकार, शक्तिशाली सरकार दो ही बार झुकी है। एक तो किसानों के आगे झुकी, दूसरी जो है इस समय जैसे ट्रक यूनियंस की स्ट्राइक हुई है, सरकार को बैकफुट पे आना पड़ा। तो मैं बार-बार जो आपको कह रहा हूं कि ये अपने आप में एक संदेश है, इसका कारण ये था, देखिए मैंने अपने आपके पिछले प्रोग्राम में ये कहा था कि 3 राज्यों के जो चुनाव को जिस तरह से जीता गया है वो अब मिस्ट्री है, लोगों की जांच का और लोगों के अपने उसका है, हम उसमें अब बार-बार नहीं जाएंगे। लेकिन इसलिए जीता गया, एक तो वो पनौती चिपक रही थी, जो वो पनौती जब चली थी क्रिकेट मैच के बाद, तो वो पनौती दूर करना बहुत आवश्यक था, नहीं तो 2024 का चुनाव गड़बड़ हो जाता। दूसरा, जिस तरह से अगर राज्यों में विपरीत चुनाव आते तो जो बीजेपी में बगावत हो सकती थी वो खतरा था कि भाई 2024 उनके लिए खतरा हो सकता है। तो किसी भी ये केन प्रकार आपको जीतना ही था। तीसरी बात आपको बता देता हूं कि राम मंदिर का मुद्दा भी जो जिस तरह से डेट डिसाइड की गई है 22 जनवरी, ये भी जल्दबाजी में की गई है। उसके अभी सिद्धांत मैं आपको बताऊंगा। तो जल्दबाजी में जो डिसाइड इसलिए की गई है कि आप देखिए इसको मैं, मेरा जो विजन ये कहता है कि कवर अप करने के लिए की गए हैं। किसी कॉन्स्पिरेसी को आप चुनाव जीतने के लिए करना चाहते हैं, उसके लिए आपने ये तीन मुद्दे इसलिए हावी कर दिए हैं कि बाद में जब रिजल्ट आएंगे तो जी साहब राम मंदिर बन रहा था जी, तीन राज्यों में हमारी जीत हो गई थी। तो ये ये आप लोगों में उस कवरअप को, मतलब उस षड्यंत्र को सक्सेसफुल हो जाने देने के लिए ये कारण तैयार किए जा रहे हैं। लेकिन उसमें डेंट कहां लग गया? डेंट लग गया ये इसलिए सरकार देखिए वहां पर एक साल में झुकी है, याद करिएगा 700-800 किसान मर गए तब झुकी थी, लेकिन यहाँ दो दिन में क्यों झुक गई? दो दिन में इसलिए झुक गई कि अगर ये स्ट्राइक 10 दिन भी एक हफ्ते भी कंटिन्यू रह जाती तो राम मंदिर का रायता फैल जाता। क्योंकि देखिए इस स्ट्राइक में और किसानों की स्ट्राइक में ये फर्क है, किसान जो है पब्लिक के बीच में इनडायरेक्टली आ रहा है, लेकिन जो ट्रक यूनियंस के जो है ये लॉजिस्टिक की स्ट्राइक हो जाने से जो चीजें महंगाई हो रही तो हर आदमी डायरेक्ट सफर कर रहा था। तो जो डायरेक्ट सफर कर रहा था इसका इसका रिएक्शन बहुत तेजी से फैलता और इसकी वजह से उनके भक्त को भक्त भी जो है नाराज हो सकते थे। तो ये जो राम मंदिर के महीने में ये स्ट्राइक आ गई, मतलब जनवरी वाले महीने में, तो सरकार के और सरकार के जो तंत्र के जो लोग हैं उनके पसीने छूट गए, जिसके कारण इनको झुकना पड़ा।
ठीक बात है राजीव जी, अब राम मंदिर की बात हुई है तो उस पर चर्चा कर लें हम लोग की। राम मंदिर की डेट आ गई है, प्रधानमंत्री जी रहेंगे वहां पे, प्राण प्रतिष्ठा करेंगे। क्या है मुहूर्त 22 जनवरी का, कैसा रहेगा राम मंदिर का टोटल आपकी भविष्यवाणी क्या है उसके सीन को लेकर?
जी, पहले तो राम मंदिर के जो तारीख के ऊपर आने से पहले मैं बताना चाहता हूं दर्शकों को कि आज राम मंदिर के प्राण प्रतिष्ठा के फंक्शन में जोर शोर से आगे आकर के क्रेडिट लेने के लिए कौन से लोग कर रहे हैं, तो वो कृपया करके देखें कि वो क्या धार्मिक हैं, कि धर्म के मार्ग पर चलने वाले हैं कि अधर्म के। तो मैं एक सिलसिले बाद जल्दी जल्दी से सुना देता हूं। पहलवान लड़कियों के साथ अन्याय करने वाले लोग यही हैं। manipur में भारतीय संस्कृति को शर्मसार करने वाली जो आजाद भारत में अपने आप में पहली घटना हुई कि जहां एक स्त्री को निवस्त्र कराकर सड़क पर प्रदर्शन कराया गया, वो भी इनके राज्य की इन्हीं लोगों की है। भाजपा शासन के उनसे भी ज्यादा संगीन अपराध में लिप्त केंद्र की सरकार का उसके नेतृत्व का जो सैकड़ों हत्याओं के बाद चुप रहा है, वो यही लोग हैं।
Madhya Pradesh में दलित के ऊपर यूरिन करने की जो घटना घटी वो भी इन्हीं की सरकार थी। उसके बाद uttar pradesh में चलती ट्रेन में दो सीनियर सिटीजन के ऊपर यूरिन करने की घटना घटी, वो भी uttar pradesh इन्हीं की सरकार है। फिर बाद में इन सब घटनाओं में लीडरशिप चुप रहती है, वो महिलाएँ कहाँ चली गई जो उनकी मंत्री होती हैं, वो कुछ नहीं है, स्त्रियों को नहीं बोलती हैं। फिर इसके बाद ये कहा गया अभी हाल फिलहाल में आपको पता है कितनी बड़ी घटना घटी कि जो बनारस में लड़की के साथ सामूहिक बलात्कार में तीन जो लोग पकड़े गए वो बेसिकली भाजपा के IT cell के लोग थे। तो अब आप बताइए कि किस तरह के लोग मंदिर के पूजा प्राण प्रतिष्ठा में है, तो इससे क्या भगवान आएँगे क्या? तो ये लोग चिंतन करें कि ये क्या धर्म के मार्ग पर चलने वाले लोग हैं, जितनी सारी घटनाएँ मैंने बताई। और आपको पता होगा जानकारी के लिए, Madhya Pradesh के चीफ मिनिस्टर ने एक अपनी चुनावी रैली में कहा था कि सीता जी का तो तलाक हो गया था और उन्होंने आत्महत्या कर ली थी। मतलब आप माँ सीता के लिए ये भावना रखते हो कि तलाक हो गया, तो उस जमाने में डिवोर्स होते थे क्या? और साथ में कह रहे हो कि उन्होंने आत्महत्या कर ली थी। अपमान कर रहे हो आप, भगवान का अपमान कर रहे हो। इसके साथ उन्हीं महोदय का जब वो जीतने के बाद जुलूस निकला तो आप लोगों ने देखा था, किसी आपके यूट्यूबर ने उस पर प्रोग्राम भी किया था कि वो हनुमान जी को क्रेन से, एक हनुमान जी का वो रूप धर के क्रेन से माला डलवा रहे, मतलब लानत है। अरे अरे भाई उत्तर भारतीय लोगों, तुम्हारी बुद्धि कहाँ भ्रष्ट हो चुकी है कि तुम हनुमान जी का इतना अपमान करोगे कि वह एक मानव के गले में माला डालने के लिए आएँगे। नाश होगा तुम लोगों का सबका। मेरा आज ये मन से दुखी होकर के, क्योंकि हनुमान जी की भक्ति के लिए मैंने बैंड बजाई थी एबीपी न्यूज चैनल पर संत महात्माओं की भी, भाजपा वालों की भी। आप लोगों का विनाश निश्चित है क्योंकि आपने हनुमान जी का भी निरंतर अपमान किया है। कभी दलित बता देते हो, कभी आप जो है उन, उनको कह देते हो बजरंग बजरंग दल से तुलना कर देते हो, और कभी आप एक साधारण से आदमी के ऊपर माला डलवाते हो, वो भी क्रेन में लटका के आदमी को, तो बड़ा दुखद बात है। अब आपको मैं बताता हूं जो जो लगन के जो समय की बात है, 22 जनवरी का मुहूर्त जो है अपने आप में कोई बहुत अच्छा मुहूर्त नहीं है, क्योंकि हम जब कुंडली की बात करते हैं तो ये मंदिर कहाँ बन रहा है, ये दर्शक ये जाने, ये मंदिर जो है भारतवर्ष में बन रहा है, ये भारत की कुंडली है। इस भारत की कुंडली में बृहस्पति बारहवें घर में जो सनातन धर्म के कारक हैं, ये अगर इस जगह पर आते, लगन में आते, तो जो जो कि अप्रैल के आखिरी हफ्ते में आएँगे, उसके बाद का ज्यादा अच्छा मुहूर्त होता। अब मैं उस मुहूर्त की खामियाँ इसलिए बताता हूँ, ये किताब मैं दिखा रहा हूँ दर्शकों को, क्योंकि मैंने स्वयं एक प्राण प्रतिष्ठा कराई है और उसमें पूरा शामिल रहा हूँ, पूना में एक हनुमान जी का और राम सीता का मंदिर। तो ये वास्तु मीमांसा है। इस वास्तु मीमांसा में ये पूरा का पूरा चैप्टर है देवालय निर, देवालय निर्माण का, शिलान्यास है ये दे, देवालय निर्माण का। ये निर्माण उसके अंदर जो सिद्धांत इसमें वायलेट हो रहे हैं वो इसलिए क्योंकि मैंने आपके दर्शकों को वचन दिया था कि मैं इस पे एक प्रोग्राम करूंगा। तो देखिए, भारत की कुंडली का बारहवां हाउस, दूसरा जिस लगन में ये प्राण प्रतिष्ठा हो वो स्थिर लगन नहीं है, जबकि प्राण प्रतिष्ठा के लिए स्थिर लगन मतलब स्थिर लगन का मतलब वो चीज रुकनी चाहिए, मतलब भगवान अगर हमारे आए तो भगवान का आशीर्वाद वर्षों तक, सेंचुरीज तक मिलता रहे, तो इसलिए स्थिर लगन की व्याख्या की गई है। वो स्थिर लगन नहीं है, ये चर लगन में प्राण प्रतिष्ठा करने जा रहे हैं। विष्णु या उनके अवतारों के लिए कन्या लग्न, स्थिर लग्न में सभी बड़ी देवताओं की प्रतिष्ठा और चर लग्न में छोटे देवताओं की की जाती है। चर लग्न में करें छोटे देवताओं, जैसे क्षेत्रपाल है, दिक्पाल है, नाग देवता है, यक्ष है, ग्राम देवता है, स्थान देवता है, इनके इनके जो है प्राण प्रतिष्ठा चर लग्न में की जाती है। एक इंपॉर्टेंट चीज बता दूं, इसी में मैंने नोट्स बनाए थे। समय शुद्धि और मंत्रों के जानकार, ज्योतिष का संपूर्ण ज्ञान रखने वाले इस प्राण प्रतिष्ठा में शामिल होने चाहिए, क्योंकि जो प्राण प्रतिष्ठा विषय है, दर्शकों को मैं बताना चाहता हूं, ये ज्योतिष का सब्जेक्ट है, क्योंकि काल की गणना है ना, और काल की गणना करने का अधिकारी केवल ज्योतिषी है। भगवान में विश्वास करने वाला होना चाहिए। जो कौन सा आदमी हो जो भगवान में विश्वास करे, नित्य नियम से स्वयं पूजा करने वाला, जो लोग प्राण प्रतिष्ठा कर रहे हैं, इसलिए मुझे कटाक्ष के रूप में बता रहा हूं, कटाक्ष मतलब सत्य बता रहा हूं लोगों को। नित्य नियम से स्वयं पूजा करने वाला तपस्वी, जो अधर्मी, झूठ, हिंसा और अहंकार से कोसों दूर हो, जो विनम्रता से सभी वर्गों जातियों का सम्मान बिना भेदभाव द्वेष के करता हो, ऐसा व्यक्ति प्राण प्रतिष्ठा का अधिकारी है। जिस व्यक्तित्व जिस व्यक्तित्व में अरुचि ना पैदा करने वाला हो, प्रसन्न चित्त हो, मतलब जिसके चेहरे को देखते नफरत नहीं है, चिढ़ नहीं लगनी चाहिए, ऐसा आदमी जो है भगवान की प्राण प्रतिष्ठा कर सकता है। सबसे महत्वपूर्ण नियम यह है, प्रतिष्ठा से पूर्व ही मंदिर के, सुन लीजिए दर्शकों को दोबारा रिपीट करके बताऊंगा, सबसे महत्वपूर्ण प्राण प्रतिष्ठा का हम धर्म ग्रंथों के अनुसार नियम यह बताया गया है, प्रतिष्ठा से पूर्व ही मंदिर के भवन के सभी निर्माण कार्य हर प्रकार से पूर्ण हो चुके हों। तो अब आप बताइए, शास्त्र के विपरीत जाकर के आप आधे अधूरे मंदिर का निर्माण कर रहे हो, बताइए। तो अब आप बताइए शास्त्रविहीन, क्योंकि इसलिए मैंने शास्त्र का अध्ययन करने का मैंने वचन दिया था आप लोगों को। और इसके अलावा कहा है, शुभ समय मुहूर्त व विधि विधान के बिना की जाने वाली प्रतिष्ठा सबके लिए संकट और अशुभ घटनाओं का कारण बनती है। मतलब भगवान के अगर आधे अधूरे मंदिर का और अशुभ काल में मुहूर्त करोगे तो ये आने वाली प्राकृतिक प्रकोप का कारण बनेगा।
ये ये देश के लिए चेतावनी है और देश ही नहीं, हमारे सनातन धर्म के लिए भी चेतावनी है कि पहली बात तो जो आपने पात्र चुना है वो धर्म के मार्ग पर चलने वाला नहीं है, क्योंकि धर्म के मार्ग पर चलने के लिए धर्म के दस लक्षण मैंने कहे थे। आपको बताएँ, आपके धैर्य जो इनके अंदर नहीं है, धैर्य का मतलब अंग्रेजी में टॉलरेंस कहते हैं। टॉलरेंस है क्या इनके? ये तो इंटॉलरेंट लोग हैं। दूसरा क्षमा, फॉरगिवनेस, क्षमा, क्षमाशील तो है नहीं। जो मैं इन उन नेताजी की बात कर रहा हूं जो प्राण प्रतिष्ठा में शामिल होंगे और बढ़ चढ़ के हिस्सा लेंगे। नॉलेज, विद्या, दूर दूर तक विद्या से उनका कोई संबंध नहीं है। चौथा धर्म का लक्षण है सत्य, ट्रुथ, राइटियस बोलने वाला, ट्रुथ पे चलने वाला वो है नहीं, वो दिन, दिन भर झूठ बोलते रहते हैं, असत्य के मार्ग पर ही है वो। क्रोध ना करना, वो उनके हमेशा भ्रकुटियां तनी रहती हैं। वो तो राजस्थान में भाषण में कह रहे थे कि ऐसा बटन दबाना कि फांसी लग जाए। चौ-, आ, सा, ये सातवां है मन को कंट्रोल करना, उनका मन उनके बस में है नहीं। वो तो आप, आप बता रहे कहाँ पर, लक्षद्वीप में कहाँ पर वो समुद्र किनारे बैठे मौज कर रहे हैं, तो उनके मन पे कंट्रोल कहाँ है, भोगी हैं। चोरी ना करना, नाना प्रकार के आप जब पुरानी गवर्नमेंट की पॉलिसीज को लेकर कट एंड पेस्ट करके चलाते हो उसको चोरी कहा जाता। तो चोरी करने में भी उनका है, क्योंकि सारे चोर तो उनकी तरफ चले गए ना, जितने भी भ्रष्ट लोग हैं उनकी पार्टी में चले गए। तो आपकी, आपकी विश्वास होगा चोरी करने में, तभी तो आपने उन लोगों को जोड़ा अपने साथ, तो वो भी अधर्म का लक्षण है। ये मैंने धर्म के दस लक्षण से बताया कि, कि दर्शक खुद चिंतन करें, क्या ऐसा व्यक्ति धर्म के मार्ग पर जो नहीं चलता है, एक भी गुण को नहीं पालन करता है, वो भगवान राम के मूर्ति को स्पर्श कर सकता है क्या? भक्ति तो सब कर सकते हैं, देखिए भक्ति को तो राक्षसों ने भी की है, और आप कहीं से लेकिन प्राण प्रतिष्ठा नहीं कर सकते आप। प्राण प्रतिष्ठा के लिए कहा जाता है वो जिंदगी में कभी झूठ ना बोला, जिसने पाप ना किया हो कभी। एक्सटर्नल एंड इंटरनल प्यूरिटी वो है ही नहीं उन नेताजी के अंदर। वो अंदर से इतने अंदर से इतने काले हृदय के हैं कि दिन भर वो कोसते रहते हैं लोगों को, विपक्ष को तो दुश्मन मानते हैं। तो आपका हृदय काला है तभी तो आप विपक्ष को दुश्मन मान रहे हो। और दसवां लक्षण जो कहा गया है वो ये कहा गया है कि इंद्रियों पर कंट्रोल, वो तो भोगी है भैया, कहाँ इंद्रिय, वो एक ही आपने बताया कि वो समुद्र के किनारे बैठे बैठे ही उन्होंने ड्रेसेस बदल ली। तो इन सब चीजों में देखा जो पात्र चुना गया वो भी धर्म शास्त्रों के अनुसार नहीं है, जिसने प्राण प्रतिष्ठा करनी है, मुख्य जिसको निमंत्रण दिया गया है, वो सारे के सारे धर्म के दसों लक्षणों को वायलेट कर रहा है, अधर्मी हो गया वो। और एक और है, यदि प्रतिष्ठाकार त्रुटिपूर्ण हो तो वो लोगों के लिए सबसे बड़े शत्रु का कारण बनता है। ये धर्म शास्त्रों की मैंने व्याख्या आपके लिए सामने इसीलिए कर दी। एक और चीज बताता हूं दर्शकों को, अक्सर दर्शकों ने मेरे से पूछा था कि आचार्य जी क्या ऐसा नियम है कि विवाहित लोगों को ही अनुष्ठान करने चाहिए?
वो उसका शास्त्रीय एक उदाहरण भी बताता हूँ कि राम जी जब सीता जी रावण के पास थी और सो एक बार तो वो उस समय अनुष्ठान किया था रामेश्वरम लिंग का, रामेश्वरम का जब उन्होंने स्थापना की। दूसरी बार घटना आती है जब सीता जी को उन्होंने एक धोबी के कहने से वाल्मीकि जी के आश्रम में भेज दिया था, तो उस समय अकेले थे तो उनको एक अश्वमेध यज्ञ करना था, तो वहाँ सीता जी की स्वर्ण की प्रतिमा बना करके महर्षि वशिष्ठ ने कहा था कि भाई म, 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 राजन जो है आपका अनुष्ठान पूर्ण नहीं माना जाएगा अगर पत्नी नहीं होंगी आपकी, अगर आप मैरिड हैं तो बिना पत्नी के पूर्ण नहीं होता कोई भी अनुष्ठान, हमारे आपके घरों में भी। तो उसमें राम जी ने स्वर्ण की सीता बना करके वो अश्वमेध यज्ञ पूरा किया था। अब यहाँ पर जिन नेताजी को आगे किया गया है वो तो एफिडेविट दे चुके हैं, वो तो विवाहित हैं। तो आ एक विवाहित व्यक्ति बिना पत्नी के उन्होंने शिलान्यास क्यों कर दिया? तो ये शास्त्र का आपने उल्लंघन किया है। शास्त्र कहता है कि विवाहित जीवन का व्यक्ति ही किसी सामाजिक अनुष्ठान को कर सकता है। तो वो आपने अविवाहित होते हुए पत्नी को नहीं ला रहे हैं, तो आप दूर बैठ करके तो बैठ सकते हो, पार्टिसिपेट कर सकते हो, या तो राजनाथ सिंह करते या गडकरी जी अपनी पत्नी के साथ करते। अगर आपको कोई परहेज है अपनी पत्नी से, नफरत है, चिढ़ते हो, न, न, कोई और द्वेष रहा होगा अपनी पत्नी से, तो उसमें आपको नहीं करना चाहिए, तो दूसरे लोगों को करना चाहिए। वो उसका शास्त्रीय कारण मैं बता देता हूँ। शास्त्रीय कारण यह है कि हमारे वेदों के अनुसार चार जो पुरुषार्थ माने गए हैं। क्यों गृहस्थ जीवन में कहा जाता है, इसलिए दर्शकों को लॉजिक है वो ज्ञान देना मेरा जरूरी था कि धर्म, अर्थ, काम और मोक्ष, ये जीवन में चार एक्ट हैं जो मनुष्य को करने चाहिए। वेद संदेश देते हैं, आदेश देते हैं, सॉरी संदेश नहीं आदेश देते हैं। तो धर्म, और इसीलिए हमारे विवाह में जो शादियाँ होती हैं उसमें मुख्य रूप से चार फेरे होते हैं। धर्म, चार फेरे होते हैं, एक धर्म का, एक अर्थ का, एक काम का और चौथा मोक्ष का। जिसमें आपको पता है तीन, तीन फेरों में लड़की आगे रहती है और एक फेरे में लड़का आगे जाता है। ये चार फेरों का कहानी है।
फेरे तो सात होते हैं, फेरे तो सात होते हैं फेरे तो।
नहीं नहीं सात नहीं, नहीं वो पता नहीं ये पंजाबियों लोगों ने बड़ा ऐड कर दिए हैं, बाद में डिस्टॉर्ट हो गया, ये बिगड़ गया।
गाना गाना भी है वो जब तक जब तक पूरे होंगे फेरे साथ।
चार फेरे होते नहीं नहीं वो गाना ये सब बाद में, ये मॉडर्न टाइम मैंने कहा शास्त्र बड़ा बिगड़ गया क्योंकि
हमारी शा, हमारी शादी पंडित जी हमारी शादी हमारे पंडित जी ने भी सात फेरे कराए थे।
हाँ वो हमारे भी कराए होंगे, हमारे भी कराए, लेकिन चार फेरे होते हैं धर्म जो वेदों के अनुसार, क्योंकि जो संस्कार है ना, सोलह संस्कार, सोलह संस्कार में तेरहवां संस्कार विवाह संस्कार है। सीक्वेंस में पहला गर्भाधान संस्कार है कंसीविंग का, उसके सोलह संस्कार को मानने वाला ही सनातनी कहा जाता है। जिस तरह से हमारे मोदी जी कहते हैं सनातन धर्म खत्म हो रहा है, उनसे पूछा जाए तुम सोलह संस्कार पालन करते हो क्या, या जितने भी आरएसएस और बीजेपी वाले करते हैं सब तो अविवाहित हैं। तो जब वेदों का तुम तेरहवां संस्कार विवाह का संस्कार ही पालन नहीं कर रहे तो फिर आप सनातन धर्म के कैसे हो गए? इन भाजपा वाले लोगों से पूछो आरएसएस के लोगों से पूछो, जब वेद का तेरहवें नंबर का संस्कार विवाह संस्कार ही नहीं किया, शादी नहीं करोगे तो सनातन धर्म कैसे हो गया? एक संस्कार टूट गया ना। तो सनातन धर्म में तेरहवां संस्कार में चार फेरे ही कहे गए हैं। तो इसीलिए धर्म, अर्थ, काम, मोक्ष। तो जो अर्थ और काम है वो सांसारिक है, धर्म जो है और मोक्ष जो है स्पिरिचुअल है। तो इसलिए मैं आपको बताना चाह रहा हूं कि चूंकि उसमें संतान उत्पत्ति आती है, भाई अर्थ और काम, काम शब्द बेसिक उसी से माना गया गृहस्थ जीवन की चीज से। तो चूंकि उसमें संतान उत्पत्ति आती है तो उसके लिए मैरिड होना जरूरी है। तो जब ये कहा गया, इसीलिए लॉजिक में ये दिया गया कि जब भी कोई सामाजिक अनुष्ठान राजा करेगा तो बिना पत्नी के नहीं कर सकता, क्योंकि वो ही राजा जो गृहस्थ है अपनी पत्नी के साथ वो चारों पुरुषार्थ का पालन कर रहा है। इसके अलावा एक और मान्यता है शास्त्रों की कि जब मनुष्य पैदा होता तो तीन प्रकार के कर्ज, ऋण लेकर के पैदा होता है। तीन कर्जे वो हैं, देव ऋण, पितृ ऋण और ऋषि ऋण। तो जो इसमें देव ऋण और ऋषि ऋण अलग है, मैं केवल पितृ ऋण की बात करूंगा। पितृ ऋण जो हमारे आपका जो पितृ ऋण है, हम भी जब तक तीन ऋण पूरे नहीं कराएंगे, चुकाएंगे नहीं, तब तक हमें मोक्ष नहीं मिलेगा। तो पितृ ऋण जो है संतान उत्पत्ति से जो है पूर्ण होता है कि आप अपने जो आपको माता पिता ने आपके ऊपर खर्चा किया, आप संतान पैदा करके उनको आगे बढ़ाएंगे, मतलब सृष्टि के नियम को आगे बढ़ा रहे हो। तो इस लॉजिक से भी गृहस्थ आदमी ही किसी अनुष्ठान को, राम मंदिर जैसे अनुष्ठान को कर सकता है, अविवाहित व्यक्ति नहीं कर सकता। अब इसमें एक मान्यता आती है जो शंकराचार्य जी की बात आपने कही थी, जब ईसा से 500 साल पहले शंकराचार्य हुए हैं, लगभग 500 साल पहले, उस उस समय में बौद्ध धर्म और जैन धर्म हावी हो गया था, सनातन धर्म कमजोर हो चुका था, लोग सनातन धर्म से भागने लगे थे। तो उस समय केरल के एक छोटे से लड़के ने, वो टीनेज में थे, 16-17 साल की एज में तो चले गए वो, तो वो वहां से केरल से पदयात्रा शुरू करी और उन्होंने हर जगह पे जाकर धर्मार्थ, बौद्ध धर्म के, जैन धर्म के आचार्यों को शास्त्रार्थ में हराया, डिबेट में हराया और सनातन धर्म की स्थापना की। उसके नाते फिर वो जो मैंने अपने प्रोग्राम में पहले ही कह दिया था, उन्होंने चारों दिशाओं में चार धाम स्थापित किए। तो हिंदू मतलब सॉरी सनातन धर्म संस्कृति के अनुसार जो सर्वोच्च पद है किसी आचार्य का, वो चार शंकराचार्य हैं। तो ये जो अगर अविवाहित व्यक्ति कोई प्राण प्रतिष्ठा कर सकता है राम मंदिर जैसे किसी बड़े मंदिर की, तो वो केवल और केवल अविवाहित व्यक्ति शंकराचार्य हो सकते हैं। या तो इस प्राण प्रतिष्ठा को शंकराचार्य करते, तो इसमें वायलेशन क्या हो रहा है? सबसे बड़ी बात कि शास्त्र ये कहता है कि अधूरे मंदिर को पूरा, अधूरे मंदिर में प्राण प्रतिष्ठा नहीं की जा सकती।
दूसरी बात है कि अविवाहित व्यक्ति, विवाहित व्यक्ति ही करेगा, अगर अविवाहित है तो संत करेगा। मतलब केवल संत और महात्मा, uttar pradesh के संत महात्मा नहीं, शंकराचार्य, नकली शंकराचार्य भी बहुत हो गए हैं संजय जी, बहुत ज्यादा हो गए हैं। तो उन लोगों के द्वारा ही होना चाहिए।
लेकिन लेकिन राजीव जी कई, कई राजीव जी कई राजीव जी कई शंकराचार्य ने विरोध किया है कि हम वहां जाएंगे नहीं क्योंकि प्राण प्रतिष्ठा करेंगे, मोदी जी छुएंगे मूर्ति, मोदी जी हम वहां ताली बजाएंगे। मैं कल देख रहा था कई दो तीन शंकराचार्यों का नाम आए थे और उन्होंने विरोध कर दिया, हम जाएंगे नहीं वहां पे।
बिल्कुल सही कहा ना, मैंने आपको बताया ना, मैंने मोदी जी का मैंने नाम नहीं लिया था, मैंने बताया कि इन नेताजी ने धर्म के एक लक्षण का तो उनके गुण नहीं है, एक भी लक्षण नहीं है इनके अंदर, एक भी गुण नहीं है धर्म का, तो उस नाते तो अधर्मी हो, तो अधर्मी व्यक्ति राम का प्राण प्रतिष्ठा कैसे कर सकता है? तो आपको क्या करना,
अच्छा, मान लीजिए कि जैसे मंदिर, जैसे मान लीजिए राजीव जी मंदिर नहीं बना वहां पे, आप कह रहे हैं कि बिना मंदिर पूरा बने प्राण प्रतिष्ठा नहीं हो सकती, उसके अपशकुन होते हैं, तो मंदिर तो नहीं बना, अधूरे मंदिर में प्राण प्रतिष्ठा हो रही है, तो इसके अपशकुन क्या-क्या होते हैं, खराब चीजें क्या-क्या आती हैं?
प्राकृतिक प्रकोप, इसमें हमारे शास्त्रों में ये माना गया नाना प्रकार के भूकंप आना, लोगों के महामारी से मर जाना, या बाद में जैसे आपको पता पुराना मंदिर भी किसी राजा ने बनाया था जो टूट गया था, तो किस तरह की कोई दुर्घटनाएं हो सकती हैं।
ओहो।
तो ये ऐसे बियॉन्ड जो मनुष्य के जो बियॉन्ड जो सफरिंग्स होती हैं वो उस तरह के कष्ट आते हैं। और सबसे बड़ी बात है कि आपको मैंने बार बार गीता कोट की है, बार बार गीता मैं लेके यहाँ पर भी गीता लेके आया हूं उड़ीसा में भी। तो गीता के देखिए सोल सत्रहवें अध्याय में भगवान ने अठारहवें श्लोक में कहा है, सत्रहवें अध्याय के अठारहवें श्लोक में भगवान कहते हैं जो तप, मतलब ये पूजा पाठ जो कर रहे हैं अनुष्ठान, खूब मार्केटिंग की जा रही है, उसको वोट भी मांगेंगे उसके लिए, वो सभी जानते हैं। जो तप, सत्कार, मान और पूजा और अभिमान के लिए या अन्य किसी स्वार्थ के लिए स्वभाव से पाखंड से किए जाते हैं, वे अनिश्चित एवं क्षणिक फल देने वाले राजसी कहे गए हैं। क्षणिक और मतलब जो है आ, क्या नाम अनिश्चित होते हैं, फल देने वाले होते हैं, खुश हो जाएंगे बस। तो लिखे अंग्रेजी में कहा गया the austerity which is perform for the sake of renown, honour और एडोरेशन, जो मोदी की आदत हो गई है कि महिमा मंडन कराना, as well as for any other selfish gain, political gain होता है ना, राजनीतिक गेन उठाएंगे तो सेल्फिश गेन हो गया। Selfish gain either in all sincerity or by way of ostentations and yield an uncertain and momentary fruit has been spoken of here. तो भगवान स्वयं कह रहे हैं कि ये जो अनुष्ठान पाखंड के लिए किया जाता है, पाखंड मतलब दिखावा, मीडिया प्रचार वगैरह, इसे पाखंड कहा जाता है, और जिसमें शास्त्र का पालन ना हो, जो मैंने अपने सारे सिद्धांत आज आपको डिटेल में बता दिया आपके दर्शकों को, कि वो सारे के सारे वायलेट हो रहे हैं, और आप जो है ऐसा काम करने जा रहे हो कि जो इतिहास में हमारे लिए बड़ा, सनातन धर्म के लिए बड़ा अपमानजनक स्टेज तैयार करेगा।
राजीव जी बहुत मत बहुत
दुखद है, बहुत दुखद है। ये आयोजन केवल शंकराचार्य, ये मतलब दो चीजें मैं समाप्त करता हूं टोटल, कि या तो शंकराचार्य करते, मोदी जी विवाहित हैं और या तो पत्नी को लाके करें, और दूसरा सबसे इंपॉर्टेंट था पूर्ण मंदिर होने पे होना चाहिए था। आपको पता है मंदिर की मंदिर पे कलश स्थापना होती है, उसमें ध्वज लगता है, तब मंदिर पूर्ण माना जाता है।
पूर्ण
बिना ध्वजा के, बिना कलश के मंदिर पूर्ण हो ही नहीं सकता भाई।
हाँ, मंदिर में ध्वज बिल्कुल ठीक बात। ये तो
आप वहां पे जब आप देखिए कि वहां पर लोहे की वो, वो क्या जो कंस्ट्रक्शन में लगती है वो सारी सरियां वरियां लगी पड़ी हैं उस मंदिरों में, तो पूरे उसमें आप प्राण प्रतिष्ठा कर, वो सिर्फ इसलिए कर रहे हो क्योंकि जो षड्यंत्र आपको 2024 के चुनाव के लिए करना है उसमें राम जी का वो ढाल बना करके आप यूज करोगे, क्योंकि अगर वो 3 महीने बाद होगा तो फिर वो आप आचार संहिता लग जाएगी।
बिल्कुल, बिल्कुल।
तो ये खेल है सारा का सारा।
बिल्कुल ठीक बात है। आचार्य जी बहुत ही मज़ा आया आपसे बात करके। आखिर में आप एक संदेश देते हैं दर्शकों को।
बिल्कुल बिल्कुल, मैंने आपको ये कहा, दर्शकों को ये बताया कि देखिए ये मैंने आपके पिछले प्रोग्राम में हमेशा ये एक कुंडली दिखाई थी जिसमें बॉडी के पार्ट दिखाए हैं। तो बीमारी को जो है ये माना गया संजय जी, बीमारी जो है, जो क्रोनिक बीमारी होती है वो हमेशा आपके प्रारब्ध के कारण होती है, मतलब पिछले जन्म के कर्म के कारण होती है। और जो क्योरेबल बीमारी होती है वो छठवें घर से देखी जाती है और जिसका ट्रीटमेंट संभव है वो आपके दिनचर्या से आती है। तो अगर किसी की कुंडली में लगन पीड़ित हो तो उसका मतलब उसकी लाइफ स्टाइल बिगड़ी हुई हो, उसको बीमार पड़ेगा ही। और क्रोनिक बीमारी के लिए केवल आध्यात्मिक शक्ति की आवश्यकता होती है। क्रोनिक बीमारी जैसे कैंसर की मैंने बात की, हर एक को कैंसर नहीं होगा। आठवां घर अगर जागृत नहीं है, मंगल शनि पीड़ित नहीं है तो कैंसर आ ही नहीं सकता। तो ऐसी अवस्था में मनुष्य क्या करे, क्योंकि देखिए सबसे बड़ा बात यह है कि ज्योतिष के बारे में कहा, the real value of astrology is in gaining strength to rise above the pain and thus overcoming it. It is not in seeking means to avoid pain. Karmas cannot be avoided and their results are inevitable. Astrology and karmas are interlinked. We get the results of our own karmas in the shape of happiness and unhappiness, fear and anger, gain and loss, good or bad, family and children, health and disease, and other sorrows and miseries of life. According to Mahabharata, in every birth of his karmas of a person chases him, and he has to enjoy or suffer according to the karmas he has done in his past life. The grahas, the graha, jo kundli ke, and nakshatra alone do not produce good or bad results. All that are the results of the karmas done by oneself. They only indicate when is the time for some good results or bad ones to happen. The fructification of these depends upon the order of the dasha and the transit. इसका अर्थ ये हुआ कि जो बीमारी जो आज समाज में आप देख रहे हैं नाना चाहे वो मेंटल डिसऑर्डर हो या कैंसर हो, ये बेसिकली इसमें दोनों चीजों का लाइफस्टाइल है और दूसरा पास्ट बर्थ के कर्मात है। तो करे क्या, तो फिर वही हनुमान जी की सेवा में जाइए। ना से रोग हरे सब पीरा, जपत निरंतर हनुमत बीरा।
जय हनुमान।
ना से रोग हरे सब पीरा, जपत निरंतर हनुमत वीरा। संकट ते हनुमान छुड़ावे, मन क्रम वचन ध्यान जो लावे। जय सिया राम, जय हनुमान।
बहुत बहुत शुक्रिया, बहुत बहुत शुक्रिया राजीव जी, धन्यवाद। तो सुना आपने, और कम से कम एक बात से तो मैं सहमत हूँ राजीव जी की कि बिना मंदिर के पूरा हुए मंदिर की प्राण प्रतिष्ठा ईश्वर की नहीं हो सकती। ये मैंने भी पढ़ा है और मैंने देखा है, कोई भी मंदिर जब तक कंप्लीट नहीं हो जाता तब तक उसमें भगवान की मूर्ति नहीं रखते। हमारे आपके घरों में भी हम मकान बनवाते हैं या कुछ भी करते हैं, जब पूरा मंदिर तैयार हो जाता है तब उसमें मूर्ति रखते हैं। लेकिन अगर यहाँ पूरा मंदिर होने का इंतजार करते हैं तो चुनाव खत्म हो जाते हैं। तो भगवान जी का क्या काम अगर चुनाव खत्म हो जाएंगे? तो जाहिर है कि बीजेपी के लिए सबसे जरूरी चीज भगवान का मंदिर से भी ज्यादा जरूरी वोट है। तो राम मंदिर इस बार वोटों की फसल काटने का काम आएगा, मुझे ऐसा लगता है। कैसा लगा इंटरव्यू? आप अपनी राय से, अपने कमेंट से जरूर अवगत कराइएगा। हमारे राज्यों के चैनल हैं 4PM UP, Bihar, Gujarat, Maharashtra, Karnataka, Madhya Pradesh और 4PM Bollywood, उन्हें भी Subscribe करिएगा। शुक्रिया, थैंक यू.